नमस्कार वेलकम तो इंग्लिश हिंदी ग्रामर लर्निंग क्लासे और अभी हम वाइस पढ़ने है और वाइस में टांस्फोर्मेशन देख रहे हैं एक्टिव वाइस से पैसिव वाइस में कैसे चेंज किया जाता है तो ही से पहले हम प्रेजें टेंज में देख चुके हैं पास्टेंज का हम स्थानारे करें अभी हम फ्यूज्चर टेंज में करेंगे और फ्यूचर टेंज का एक सबसे बड़ा जो तक वीशेस्ता है वह यह है कि sentence में और रहेगा future tense को सबसे आशान तरीका यह है कि sentence में और रहेगा चाहे future simple future tense तो इसको future indefinite काते है future continuous tense हो future perfect tense और future perfect continuous tense कुछ भी हो will or shell तो रहेगा तो जब तो वील और शैल रहेगा तो इसके आगे हमें समझना है तो जब हम टेंस समझते हैं तो टेंस में क्या करते हैं फ्यूचर इंडेफिनी टेंस में हम इसका जो स्ट्रक्चर होता है सब्जेक्ट होता है सब्जेक्ट के अनुसार वील चाहें शैल होगा वर्वन होगा अब्जे में जितने विवर्व होते हैं, फर्स्ट फर्म सेकेंड फर्म नहीं होता, पासिव और फर्म ही होगा, यहां पर एक्जापल दिया है, I will wish it my uncle tomorrow, यहां पर I कर आहिसार will लगा है,ksom बिजर circumstance में बनाएंगे, तो पासिव वाइश में सबसे पहले subject को object बना करकर रखेंगे, subject को अबजेक्ट के जगा पे रखेंगे, फिर wheel और shell object के अनुसार होगा, plus B लगेगा, इसमें नया चीज क्या लगा रहा है? B, E, B लगा रहा है, वर्व हथड होगा, by होगा, और subject का object हो जाएगा, Ram will eat the food, passive voice क्या हो गया? नेगेटिव है तो विल के बाद नौट आ जाएगा और इंट्रोगेटिव है तो विल और शेल पहले आ जाएगा और नहीं तो डबलू एच वाले हैं वो पहले आ जाएगा तो इस तरीके से इसके बाद से फ्यूचर परफेक्ट टेंस करते हैं फ्यूचर परफेक्ट आ गया जहां कहीं भी परफेक्ट शब्द आ गया इसका मतलब कि या तो हैज है ने तो हैब है ने तो हैड है और वर्व का थार्ड फॉर्म है जहां कहीं भी परफेक्ट आ गया तो वहां पर आपको क्या करना है सीधे सीधे वील और वील और शैल के बाद से हैब रहेगा हैज रहेगा हैड रहेगा कुछ नो कुछ रहेगा यहां पर फ्यूचर परफेक्ट टेंस में वील और शैल रह होता है और वर्म का आई एंग यह थोड़ा सा यहां पर क्या है यह future perfect tense है यहां पर future continuous tense है तो future continuous tense में आई-ग होता है तो future continuous tense में आई-एं-जी होगा, वह रही जैसे हमने future जैसे हमने past continuous में बनाया है जैसे हमने present continuous में बनाया है उसी तरीके से यहां पर being लगा देंगे इस आर एम बीग डन जो था प्रेजेंटेंस में था वाज वेर बीग डन जो था वो past tense में था विल बी शेल बीग बीग डन वह जागा वो फूचर कंटिनूर स्टेंज में फूचर पर फेक्टेंज में है तो हैव के साथ बिन लग जाएगा अब विल के बीन इटन बाइं थोड़ा सा बड़ा लग जाएगा वीड हो जाएगा है बीड हो जाएगा यह लगता है बट यह इसका नेचार है नीगेटीव अगर होगा तो वील के बाद नोट लग जाएगा इंट्रोगेटीब मैं तो जो एक्जूलीरिज भर्ब है वो बाहर आजाते हैं इत्वा तो इस यह शोडी में वह बाहर आजाते हैं जो भी आपको लिन्ट्रोगेटिव तो इस विघ्जूलीरी में लुख सेते हैं जिसमें विल उसॉर का आञशर होता project उसमें auxiliary verb को बाहर निकाल देते हैं और जिसमें question पूछा जाता है उसमें auxiliary verb से पहले why, where, who, whom लगा देते हैं बन गया आपका sentence formation तो इस तरीके से future perfect tense में, future tense में continuous tense का पढ़ना नहीं है तो future indefinite tense, future continuous tense और future perfect tense तो इस तरीके से तीन present tense के, तीन past tense के और तीन future tense के सिर्फ 9 tense out of 12, 12 तरह के 12 tense हमने पढ़ने हैं, 12 tense में से सिर्फ 9 tense को हमें पढ़ना है 9 tense को सिर्फ कहीं कहीं पे जो उनके एक जोलीज भर्व हैं उसको change करना है, कुछ add करना वाला है उसको add करना है बाकि mostly subject के जगह पे object, object के जगह पे subject हो गया, verb का third form हो गया और उसके बाद by हो गया बस यह जो object है, जो subject बन चुका है, subject और verb third के बीच में जितने एक जुलीज भर्व है, यहीं पे जो changes करने होते हैं, वो करने होते हैं बिल्कुल मुश्किल नहीं है, कोई कठिम नहीं है, बस जरूरत है थोड़ी से practice करने की, जरूरत है बार-बार revise करने की, जब भी हम कोई नई चीज पढ़ते हैं, जब भी हम कोई नई चीज समझना चाहते हैं, तो उसको बार-बार revise करने से वपना हो जाता है, practice makes a man perfect, आप झाल